hello dosto, aap sabhi का swagat है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ फुल shirt stitching. तो shirt stitching के लिए सबसे पहले हमें कफ कॉलर को चिपकाना पड़ेगा। तो कॉलर के लिए हमें सबसे पहले हम कॉलर काटेंगे, तो उसके लिए मैं ये फर्मा यूज़ करूँगा कॉलर काटने के लिए। अगर आपके पास फर्मा नहीं है तो मैं इसके लिए अलग से एक वीडियो बना दूँगा फर्मा बनाने के लिए कॉलर का। और कॉलर के लिए ये हम बकरम लेंगे, जिसमें ये देखिए टेप रहेगा इसके अंदर, इसको हम डबल कर लेंगे और इसको फर्मे से इस पर निशान लगा लेंगे पेन से। अच्छी तरीके से इस पर निशान लगा लेंगे बकरम पे। फर्मे की वीडियो मैं आपको अलग से बना के डाल दूंगा। अभी हमें shirt की stitching देखना है। ये देखिए मैंने इस पे निशान लगा दिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। देखिए हमारी कॉलर कट गई है। ये स्टैंड पट्टी है, ये कॉलर है। अब हम कफ काटेंगे। ये देखिए ये बकरम है, इस पे पेस्ट है, टेप है जो चिपकती है जो कपड़े पे। तो इसी तरह का बकरम आप ले सकते हैं। और अब हम इंच, इंच टेप से इसको नाप लेंगे। मैं इसको नाप लेता हूँ। तो मुझे यहाँ साढ़े आठ के कफ लगाना है उसमें शर्ट में। तो ये देखिए मैंने साढ़े आठ पे निशान लगा लिया। और ये, ये इसकी चौड़ाई का निशान है तीन इंच। तो ये हम कफ काट लेते हैं। देखिए मुझे चौकोर कफ लगाना है, मैंने सीधा काट लिया इसको। ऐसे ही आप भी काट सकते हैं। इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं एक साथ। ये देखिए दोस्तों हमारे कफ कट गए हैं।
shirt stitching से पहले हमें ये चिपकाना ज़रूरी होता है। सबसे पहले हम आगे के पल्लों में, आगे के पल्ले देखेंगे, उनमें हमें सामने की पट्टी चिपकाना पड़ेगी। हम फोल्डिंग पट्टी बनाएंगे इसमें। तो सबसे पहले तो हम बटन पट्टी के लिए इसको मोड़ देते हैं। ये देखिए, ये दोनों पल्ले हैं सामने के। सबसे पहले हम बटन पट्टी को मोड़ेंगे। तो इसी तरह का तरह से आप भी देखिए, इसी तरह से आप भी मोड़ सकते हैं इसको। ये देखिए, ये बटन पट्टी हमने मोड़ ली है। अब हम सामने की जो फोल्डिंग पट्टी होती है वो चिपकाएंगे। ये सीधे का निशान लगा लिया, हमें यहाँ इस साइड नहीं चिपकाना है, हम उल्टी साइड इसको चिपकाएंगे बकरम को। ये देखिए, ये शर्ट पट्टी है, हम इसकी नाप का काट लेंगे इसको। दोस्तों, अगर कुछ समझ में ना आए तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, ताकि मैं और अच्छी वीडियो बना सकूं आपके लिए। ये देखिए, ये जो हमने कट लगाया था, आपने कटिंग की वीडियो तो देखी ही होगी। तो ये इसको थोड़ा हैं। देखिए, ये चिपक गई है। अब हम जितना, जितनी चौड़ाई इस पट्टी की है उसी उतना ही चौड़ा हम ये कपड़ा काटेंगे बाजू का। कटिंग वाली वीडियो तो आपने देखी ही होगी, जिसमें हमने दो इंच बढ़ा के काटा था जो कपड़ा, तो उसी को हम फोल्ड करेंगे इसके ऊपर। ये देखिए, इस तरह कैसे आप भी फोल्ड करके फोल्डिंग पट्टी बना सकते हैं। देखिए, ये एक बार हमने इसको फोल्ड कर लिया है, अब एक बार और करेंगे इसको फोल्ड। ये देखिए, इस तरीके से आप भी फोल्ड कर सकते हैं इसको। ये देखिए, हमारी फोल्डिंग पट्टी चिपक चुकी है।
बहुत ही खूबसूरत ये फोल्डिंग पट्टी लगती है सामने की। अब हम कॉलर चिपकाएंगे, जो बचा हुआ कपड़ा है उसमें हम कॉलर चिपकाएंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि उल्टा और सीधा कपड़ा कौन सा है, तो हमें उल्टी साइड इसको चिपकाना है। तो हम स्टैंड स्टैंड पट्टी का जो नीचे वाला हिस्सा होता है उसको हम किनार पे रखेंगे। थोड़ी मिस्टेक हो गई है इसमें काटने में थोड़ी सी। ये देखिए, अब हम इसको चिपका देंगे। जो नीचे वाला जो गिला गुलाई वाला हिस्सा होता है उसको हम नीचे किनार पे, किनार की तरफ इसको चिपकाएंगे। और इससे थोड़ी सी दूर पे हम इसको कॉलर को चिपकाएंगे। देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप भी कॉलर को चिपकाएंगे। मैंने कॉलर की एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है, तो आप मैं इसके डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूंगा, तो आप वहां जाके उसको सेपरेट वीडियो भी देख सकते हैं कॉलर की, कि कॉलर कैसे बनाते हैं। ये देखिए, इससे थोड़ा हम इसको कपड़ा आधा इंची बढ़ा के काटेंगे ताकि हमें यहाँ से, क्योंकि ये नीचे हिस्से में हमें इसको कपड़े को फोल्ड करना है बकरम के ऊपर। देखिए, इस तरीके से हम इसको फोल्ड करेंगे। इस तरीके से हम इसको फोल्ड कर देंगे। ये देखिए, हमारी कॉलर चिपक चुकी है। इसको अच्छी तरीके से चिपका लेंगे। अब इसको अलग करते हैं। अब हम चिपकाएंगे कफ। देखिए, कफ के लिए भी हमें आधा इंची ऊपर फोल्ड करने के लिए हमें कपड़ा छोड़ना पड़ेगा। ये देखिए, हम आधा इंच कपड़ा छोड़ के इसको चिपका देंगे। ऐसे ही हम दूसरे को चिपका लेंगे।
देखिए ये इस तरीके से हमें इसको फोल्ड करना है। कफ़ की भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई है, लेकिन वो कफ़ लगाने की है, कफ़ चिपकाने की मैंने अभी वीडियो नहीं बनाई, तो इसी में आप देख सकते हैं। देखिए इस तरीके से हम इसको ऐसा फोल्ड करके इसको भी प्रेस से चिपका लेंगे। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करके। अगर आपको समझ में ना आए तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसके लिए और अच्छे से वीडियो बना दूंगा आपके लिए। ये देखिए इसी तरीके से इसको भी फोल्ड करके प्रेस से चिपका देते हैं। ये हमारे कफ भी चिपक गए हैं। देखिए दोस्तों हमारी पूरी शर्ट चिपक चुकी है। ये हमारा पीछे का हिस्सा हो गया, ये दोनों आगे के पल्ले हो गए, ये कफ कॉलर हो गए और ये हमारी स्लीव्स हो गई हैं। तो ये हमारी पूरी शर्ट चिपक चुकी है। अब हम इसकी stitching करेंगे।